अलो जेड़ोई वेलकम तो अलाइसलो मैं हूं दीपेन गोगवे और आज हम बात करेंगे क्रूड ओइल देखेंगे कहां पर एंटी कर सकता है और कहां एक्जित हो सकता है तो यह आप देख सकते हैं 15-minute chart और Crudal एक up-train लिया हुआ है तो अगर इहां पर एंटी करना है तो आप देख सकते हैं आज gap up में open हुआ है Right Crudal तो इहां से मुझे लगता है है पहले जो market behavior आप देख सकते हैं तो 20 moving average से bounce हुआ है तो अगर आपको anti करना है तो market 20 moving average के आसपास retrace होना चाहिए अगर 20 moving average के आसपास आपको मिले तो आप फिर बाय में आ सकता है क्योंकि यह अहां पर जो market आप देख सकता है ज्यादा उपर निकल गया है तो यह market already over both zone में है बहुत zone में जो रेता है तो market फिर जे निचे आ सकता है ठीक है retracement के लिए तो अगर आप 20 moving average के आसपास मिल चाहिए तो यहां पर anti करके और first target आप जो previous higher point है उहां पर आप आप मरके निकल चाहिटा रेक